आज के इस वीडियो में आपको elastic kurti cutting and stitching करना बताऊंगी। इसमें फैब्रिक जो यूज किया है मैंने वो डेढ़ मीटर के पास यूज किया है। इस कुर्ती की लंबाई जो रखी है वो चालीस इंच पर रखी है। आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी रख सकते हैं। चौड़ाई जो रखी है वो बाईस इंच पर रखी है। चौड़ाई हमें ज़्यादा रखनी है क्योंकि इसमें हमारा Elastic आएगा। तो सबसे पहले हमें कपड़े को दो भागों में कर लेना है। उसके बाद चार भागों में करेंगे। चार भागों में करने के बाद शोल्डर का मार्जिन लगाएंगे। तो शोल्डर की जो लंबाई ले रही हूँ वो मैं सात इंच पर ले रही हूँ और आर्मोल की ले रही हूँ साढ़े छः इंच। यहाँ पर हमें एक बॉक्स बना लेना है। बॉक्स बनाने के बाद आर्मोल में गहराई देंगे। तो जितने भी आपके आर्मोल की लंबाई आई हो उसको हमें हाफ करना है और जहाँ से हमारा हाफ हुआ है वहाँ से हम आर्मोल की गहराई दे देंगे। फ्रंट पार्ट में गहराई देंगे आधे इंच पर, तो अंदर की तरफ मार्जिन लगाएंगे आधे इंच पर और गहराई दे देंगे फ्रंट पार्ट में। नेक का मार्जिन लगाएंगे। नेक की जो लंबाई ले रही हूँ वो मैं तीन इंच पर ले रही हूँ और डीप में भी तीन इंच ही ले रही हूँ। इन दोनों मार्जिनों को हम ला देंगे, गोलाई में शेप दे देंगे। फिटिंग का मार्जिन लगाएंगे तो फिटिंग में चेस्ट की लंबाई जो है वो बत्तीस इंच पर है। बत्तीस इंच को हम चार से डिवाइड करेंगे तो आठ इंच होता है। यहाँ पर मार्जिन जो लगाना है हमें वो दस इंच पर लगाना है। दो इंच यहाँ पर हम एक्स्ट्रा लेंगे मार्जिन के लिए। कपड़ा लेना है हमें वो एक्स्ट्रा लेना है क्योंकि इसमें हमारा Elastic आएगा। कमर की लंबाई ले रही हूँ सात इंच, यहाँ पर भी दो इंच हम एक्स्ट्रा लेंगे। हिप साइज की लंबाई ले रही हूँ आठ इंच, यहाँ पर भी दो इंच एक्स्ट्रा लेंगे। तो दो दो इंच पर एक्स्ट्रा हमें ले लेना है। तीनों मार्जिनों में कपड़ा यहाँ पर हम एक्स्ट्रा लेंगे Elastic के लिए। इस प्रकार से शेप देने के बाद मार्जिन के अकॉर्डिंग कटिंग कर देंगे। इस प्रकार से हमें kurti cutting कर लेनी है। उसके बाद बैक पार्ट को हम हटाएंगे, फ्रंट पार्ट को सेंटर से फोल्ड करेंगे। जो आधे इंच पर हमने मार्जिन लगाया था आर्मोल में, उसको कट कर देंगे।
इस प्रकार से कटिंग करने के बाद stitching करेंगे। तो सबसे पहले हम Elastic का मार्जिन लगाएंगे। तो सबसे पहले हम कुर्ती को उल्टी साइड की तरफ करेंगे। ये मार्जिन हमारा उल्टी साइड की तरफ लगेगा। शोल्डर पर इंच टेप को रख देंगे और तेरह इंच पर मार्जिन लगाएंगे नीचे की तरफ। ये मार्जिन हमारा कमर का है तो तेरह इंच पर मार्जिन लगाना है हमें। और इसी अकॉर्डिंग हम दूसरी साइड मार्जिन लगाएंगे तेरह इंच पर। इन मार्जिनों को एक दूसरे से मिला देंगे। यहाँ पर हमें एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। यहाँ पर मैंने पट्टी ली है। इस पट्टी की चौड़ाई जो रखनी है हमें वो दो या ढाई इंच के आसपास रखनी है। ये जो मार्जिन लगाना है हमें वो उल्टी साइड की तरफ लगाना है और पट्टी को भी हमें उल्टी साइड की तरफ ही रखना है। पट्टी को हमें आधे इंच की दूरी पर नीचे की तरफ और आधे इंच की दूरी पर ऊपर की तरफ स्टिच करना है। यहाँ पर मैंने Elastic लिया है। इस Elastic की लंबाई जो ली है वो चौदह इंच पर ली है। एक पार्ट में Elastic की लंबाई हमारी चौदह इंच पर आएगी। Elastic को हम किस प्रकार से स्टिच करेंगे वो मैं आपको सिलाई मशीन पर अटैच करना बताऊंगी। जो मार्जिन हमने लगाया है उस मार्जिन को हमें सेंटर में रखना है। पट्टी को हमें आधे इंच की दूरी पर फोल्ड करना है ऊपर की तरफ। एक बात का आप ध्यान रखिएगा, अगर आपके Elastic की चौड़ाई ज़्यादा हो तो आप पट्टी की चौड़ाई ज़्यादा रखिएगा। यहाँ पर Elastic की चौड़ाई जो है वो एक इंच पर है। पट्टी की चौड़ाई हमें मैंने यहाँ पर एक इंच पर ही रखी है। तो इस प्रकार से आधे इंच की दूरी पर फोल्ड करते हुए स्टिच कर देंगे और इसी अकॉर्डिंग हम नीचे से पट्टी को फोल्ड करेंगे आधे इंच पर और सिलाई लगा देंगे पूरे में। इस प्रकार से हमें पट्टी को स्टिच कर लेना है और पट्टी की चौड़ाई जो आई है वो Elastic के बराबर आई है। तो सेफ्टी पिन की हेल्प से एक साइड की तरफ डालते हुए Elastic को दूसरी साइड की तरफ हम निकाल लेंगे इस प्रकार से। उसके बाद जो दोनों कॉर्नर है हमारे वहाँ पर हम सिलाई लगा देंगे ताकि हमारा Elastic जो है वो निकले नहीं। और इसी अकॉर्डिंग हम दूसरे पार्ट को तैयार करेंगे। इस कुर्ती का फुल cutting and stitching का वीडियो मैं आपको एंड स्क्रीन में दे दूंगी, आप वहाँ पर जाकर देख सकते हैं।